Welcome दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें, घंटी का निशान दबा दे ताकि मेरे न्यू वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। आज का हमारा रेसिपी एक बार फिर एक कम सामग्रियों से बहुत ही झटपट बनने वाला रेसिपी है, जो कि है Chicken Mayo Sandwich। ये Flight में मिलने वाले सैंडविच जैसे एक फ्रेशली मेड कोल्ड सैंडविच है। इसमें मैंने स्टफिंग की मात्रा काफ़ी ज़्यादा रखी है, इसलिए ये खाने में बहुत ही क्रीमी लगता है। इसके लिए हमें चाहिए तीन ब्रेड स्लाइसेस, जिसका साइड का कड़क हिस्सा मैंने काट कर निकाल दिया है। तीन बड़े चम्मच मेयोनीज। ये मेयोनीज मैंने घर पर बनाया है। इसका रेसिपी लिंक आपको ऊपर आई दबाने पे और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक चौथाई कप चिकन, जिसे पहले आप उबाल ले और फिर एकदम ही बारीक काट ले या तो हाथ से मसल ले। एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
ये हिस्सा पूरी तरह से ऑप्शनल है। मैंने तीन बड़े चम्मच स्मोकी पाइनएप्पल ड्रेसिंग का यूज़ किया है क्योंकि मुझे थोड़ा मीठा पसंद है। आप चाहे तो अपने स्वाद अनुसार कोई और ड्रेसिंग या स्प्रेड यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रखें कि ये सैंडविच सिर्फ स्टफिंग के साथ भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है।
सबसे पहले एक कटोरी में चिकन ले ले। अब उसमें डाल दे मेयोनीज, काली मिर्च का पाउडर और धनिया पत्ता। अब इन चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिला ले। हमारा स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। अब ब्रेड के ऊपर अपना मनपसंद ड्रेसिंग या स्प्रेड लगा ले। अब उस पर थोड़ा ज़्यादा स्टफिंग फैला ले। अब स्टफिंग के ऊपर एक और ब्रेड स्लाइस रखें और स्प्रेड या ड्रेसिंग ब्रेड के ऊपर लगा ले। अब इस ब्रेड पर भी थोड़ा ज़्यादा स्टफिंग रखें और फैला ले। अब आखिर में एक बार फिर एक ब्रेड के ऊपर स्प्रेड या ड्रेसिंग लगाकर स्टफिंग के ऊपर रख दे। हमारा Chicken Mayo Sandwich बिल्कुल झटपट बनकर तैयार है। ये रेसिपी बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है।
बहुत बहुत शुक्रिया मेरे वीडियो को देखने के लिए।
इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने परिवार वालों और दोस्तों के साथ एंजॉय करें।
रख दे।